हे दोस्तों, welcome to study IAS. और अपनी आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं DUSTLIK Exercise के बारे में। देखिए दोस्तों, ये जो एक्सरसाइज है ये इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच में होती है। अभी रिसेंटली ये हमें देखने को मिली भी है, तो इसी के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। न्यूज़ में थी, क्या इंपॉर्टेंस है, क्या सिग्निफिकेंस है इस एक्सरसाइज के। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में हम लोग देखेंगे कि आखिर और कौन-कौन सी ऐसी एक्सरसाइज हैं, जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज, जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है, मतलब कि अक्सर एग्जामिनेशन में वो पूछ ली जाती हैं। तो वीडियो को दोस्तों पूरा ध्यान से देखिएगा, कहीं पर कोई डाउट वगैरह होता है तो वो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। ओके, कोई भी तरीके कोई दिक्कत है आप लोग को तो आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे और डिस्कस करते हैं DUSTLIK Exercise के बारे में। लेकिन आप लोग को बता दूं कि अनअकैडमी पे सिविल सर्विसेज चैंपियनशिप चल रही है जो कि 27 मार्च को होगी। सर्टिफिकेट और रिवॉर्ड्स वगैरह आप लोग के लिए अवेलेबल हैं और साथ ही साथ आप लोगों को डिस्काउंट भी मिल रहा है, काफ़ी अच्छा डिस्काउंट है कोर्सेज वगैरह पर। हमारा कोड STUDY IAS आप यूज़ करेंगे तो आप लोग को ऑफर मिल जाएंगे। साथ ही प्रीलिम्स और सी सेट की टेस्ट सीरीज़ भी हैं जो कि आपको अच्छे डिस्काउंट पे मिल रही है, अच्छे प्राइसेस पे देखने को मिल रही है। 10% का डिस्काउंट है हमारे एजुकेटर कोड के साथ। और कोई भी अगर आप लोग को दिक्कत है तो जो नंबर यहाँ दिया हुआ है यहाँ पे आप कॉल कर सकते हैं। हर एक तरह की जो फैसिलिटी है आप लोगों को अनअकैडमी दे रहा है। हमारा एक गाइडेंस प्रोग्राम भी है दोस्तों जो कि फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल से चालू हो जाएगा। जल्दी जाइए, एनरोल कीजिए, काफ़ी नई चीज़ें आप लोग को पता भी लगेंगी। और अनअकैडमी स्टोर है वो भी दोस्तों खुल चुका है दिल्ली में, तो जो बच्चे आसपास हैं वो जाके देख सकते हैं, एक अच्छा एक्सपीरियंस उन्हें देखने को मिलेगा। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं, देखिए 3rd edition होने वाला है joint training exercise India और उज्बेकिस्तान की armies के बीच में। EX-DUSTLIK मैं बता दूं कि कंडक्ट होगा Yangiarik उज्बेकिस्तान में, ओके, जो कि चलेगा दोस्तों 22 से लेकर 31 मार्च तक। ओके, तो तीसरा एडिशन होने वाला है और एक इंपॉर्टेंट है क्योंकि उज्बेकिस्तान और इंडिया के साथ हम लोग कम एक्सरसाइज करते हैं, इसीलिए ये वाली भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। मैप में आप लोग देख सकते हैं कि किस तरीके से उज्बेकिस्तान की जगह है। ओके, आप लोग देख सकते हैं उज्बेकिस्तान की लोकेशन कि ऊपर इसका हो गया यहाँ पे कजाकिस्तान और फिर नीचे तुर्कमेनिस्तान हो गया आपका, अफगानिस्तान हो गया नीचे साइड, ओके, फिर तजिकिस्तान हो गया, ऐसी किर्गिस्तान हो गया। तो ये सब वो जगह हैं आप लोग को पता होनी चाहिए। अभी इंपॉर्टेंट आप लोग को बता दूं, उज्बेकिस्तान में आपका ताशकेंट है। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आखिर ताशकेंट क्यों इंपॉर्टेंट लोकेशन हमें पता लगती है। पिछले पास्ट में कुछ आपको बता दूं कि ऐसी चीज़ें हुई हैं जिस वजह से ये न्यूज़ में भी रही थी। आप लोगों को बताना है कि क्या रीज़न है, किस वजह से ये न्यूज़ में रही थी।
अभी दोस्तों ये जो exercise है इसका पूरा फोकस ये रहता है कि हम लोग कैसे Counter Terrorism के जो ऑपरेशंस होते हैं, ओके, हमारे semi-urban terrain में वहाँ पे काम कर सकते हैं, United Nations के द्वारा आता है ये सब। और इसके साथ साथ इस exercise के लिए जो हमारी ग्रेनेडियर battalion है उसे नॉमिनेट करा गया था और battalion जो है ये पूरे तरीके से हाईली decorated battalions होती है Indian Army की। जो ट्रेनिंग है दोस्तों उसका पूरे तरीके से जो शेड्यूल करा गया है वो ऐसे करा गया है कि हम लोग फोकस कर सकें कि जो हमारे tactical level के drills हैं वो शेयर हो सकें और जो नई आप कह सकते हैं प्रैक्टिसेस हैं दोनों ही देशों के लिए उसे हम लोग सीख सकें। एम यही है कि हम लोग कैसे एनहांस कर सकते हैं understanding, cooperation और interoperability दोनों ही armies के बीच में। इससे पहले जो इसका एडिशन हुआ था DUSTLIK का दोस्तों वो हुआ था Ranikhet Uttarakhand में March 2021 में। ओके, ये कुछ बातें हैं जो कि आपको इस पूरी exercise से रिलेटेड पता होनी चाहिए। क्या सिग्निफिकेंस है देखिए, बता दूं कि उज्बेकिस्तान जो है वो इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है एज एन सिक्योरिटी और कनेक्टिविटी के लिए, अगर हमें सेंट्रल एशियन रीजन से और ईरान से कनेक्ट होना है तो। और इसके साथ साथ एक अल्टरनेटिव है इंडिया अगर हम लोग बात करें अफगानिस्तान के रिस्पेक्टिव में। सिक्योरिटी कंसर्न जो है हमारे लिए वो काफ़ी हैं क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट अफगानिस्तान में चलता जा रहा है, काफ़ी सारे चैलेंजेस, इंडिया की इन्वॉल्वमेंट हमें देखने को मिलती है सेंट्रल एशिया में। तो इस वजह से भी मैं बता दूं कि उज्बेकिस्तान हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल निभा रहा है अगर हम लोग सेंट्रल एशियन रीजन की बात करें तो। कुछ दोस्तों जॉइंट मिलिट्री exercise हैं जो कि हम और भी कंट्रीज़ के साथ करते हैं, वो सभी मैंने यहाँ लिखी हैं, एक बार पढ़ देता हूँ जिससे कि आप लोग को पता भी लग जाए और स्क्रीनशॉट नोट्स वगैरह आप लोग ले सकते हैं कोई भी अगर आप लोग को दिक्कत है तो। देखिए इंडोनेशिया के साथ हमारी जो exercise होती है वो है आपका गरुण शक्ति। फिर दोस्तों जो मालदीव के साथ है वो है आपकी कुवरिन होगी आपकी, चाइना के साथ है हैंड इन हैंड होगी आपकी, सिंगापुर के साथ बोल्ड कुरुक्षेत्र होगी, श्रीलंका के साथ मित्र शक्ति होगी, मंगोलिया नोमैडिक एलिफेंट, फ्रांस के साथ शक्ति Exercise, नेपाल के साथ सूर्य किरण और यूएसए के साथ युद्ध अभ्यास। ये सारी exercise हैं, जॉइंट मिलिट्री exercise हैं जो कि इंडिया इन सभी कंट्रीज के साथ करता है। सभी इंपॉर्टेंट है और सभी के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। ओके, तो यही है दोस्तों पूरी वीडियो। आई होप कि आपको अब एक अच्छी understanding हो गई होगी इससे रिलेटेड। कोई भी डाउट है, कोई भी सजेशन है हमारे लिए तो बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.